लखीमपुर खीरी जिले के तहसील पलिया के इंडो नेपाल बॉर्डर पर बसा दुधवा टाइगर रिजर्व हर वर्ष की तरह इस बार भी पूरी तैयारियों से खुलने जा रहा है, जिसको लेकर पार्क प्रशासन की तैयारियां तेज हो गई है। इस बार corona काल के चलते पार्क को सैलानियों के लिए बंद कर दिया गया था, जिससे कि corona का संक्रमण वन्य जीवों में ना फैल सके। वहीं एक बार फिर पूरी तैयारियों के साथ 15 नवंबर की जगह अब 1 नवंबर को दुधवा खुलने के आगाज को लेकर पार्क प्रशासन की तैयारियां पूरी तरह से तेज नजर आ रही है, जिसको लेकर दुधवा की दीवारों पर बाघ की वॉल पेंटिंग की जा रही है तो कहीं स्लोगन लिखे जा रहे हैं, जिससे कि दुधवा में आने वाले पर्यटक आकर्षित हो सके और खुशी से दुधवा में खुले में विचरण कर रहे वन्य जीवों के दीदार कर सके। देखा जाए तो corona वायरस वजह से इस बार पार्क प्रशासन ने बहुत से निर्देश भी जारी किए हैं। इन्हीं तैयारियों का निरीक्षण करने के लिए आज दुधवा के फील्ड डायरेक्टर संजय कुमार पाठक दुधवा पहुंचे, जहां पर उन्होंने दुधवा के डिप्टी डायरेक्टर मनोज सोनकर और वार्डन एस के अमरेश की मौजूदगी में पार्क की व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए दिशा निर्देश दिए। साथ ही तैयारी को जल्द से जल्द पूरा करने के भी निर्देश दिए, जिससे कि 1 नवंबर को दुधवा के कपाट सैलानियों के लिए एक बार फिर से खुल सके और सैलानी दुधवा में खुले में विचरण कर सके, वन्य जीवों के दीदार कर सके।
corona का टाइम है, लेकिन दुधवा जितना खुला और लाइक ग्रीनरी जितनी ज़्यादा यहाँ पर है उतनी कहीं नहीं मिलेगी, क्योंकि नेशनल पार्क है। आप ज़ू में जाएंगे तो ज़ू में आपको सारे जानवर पिंजरे में बंद दिखेंगे। यहाँ पे आपको जानवर आराम से घूमते हुए दिखेंगे और दुधवा के प्रशासन ने भी ऐसी सुविधाएं की हैं कि ना जानवरों को कोई हार्म हो रहा है, प्लस हम लोगों को भी कंपलसरी कर दिया है कि मास्क पहनना है, सैनिटाइजेशन करना है, बिना मास्क के एंट्री नहीं की है यहाँ पे। तो एनिमल्स के लिए भी बहुत अच्छा और बहुत अच्छा लगता है जब हम लोग यहाँ पे आके देखते हैं कि सारे जानवर खुलेआम घूम रहे हैं, अच्छे से घूम रहे हैं, उनकी सुरक्षा भी है और हमें भी अच्छा लगता है कि कोई भी पिंजरे में बंद नहीं है और अच्छे से ग्रीनरी में सब दिखने को मिलता है।
इस वर्ष थोड़ा खास समय है और आप जान रहे हैं कि जो पार्क है उसको एक नवंबर से खोलने का निर्णय लिया गया और इस वर्ष जो है पूरी दुनिया कोविड उन्नीस के संक्रमण से त्रस्त है, तो और वर्षों की तुलना में काफ़ी सारे परिवर्तन देखने को मिलेंगे। पहले तो स्वच्छंद रूप से जैसा भी होता था, हम लोग जैसे चाहते थे वैसे रह लेते थे, पर इस बार जो है काफ़ी सारी सावधानियां बरतने की आवश्यकता है और वो सबके हित में है। और शासन स्तर से जो अनलॉक पाँच हुआ है उसमें जो निर्णय लिए गए हैं वो सारे जो कोविड से संबंधित सावधानियां हैं वो लागू रहेंगी। तो जो भी पर्यटक आ रहे हैं, मैं आपके माध्यम से उनसे ये गुजारिश करना चाहूँगा कि जो भी सावधानियां सुझाई जा रही हैं उसका निश्चित तौर पर पालन करें।